दोस्तों, एक तरफ तो हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने घरेलू गैस सिलेंडर और साथ ही पेट्रोल और डीजल के दाम में बढ़ोतरी कर घर घर में हाहाकार मचवा दिया है, तो वहीं आपको जानकर ये हैरानी होगी कि श्री नरेंद्र मोदी जी ने ई Sharm Card और साथ ही गरीब बेरोजगार लोगों के खाते में डायरेक्ट पैसा पहुंचवाने का निर्णय लिया है। जी हाँ दोस्तों, चौदह दिसंबर को मोदी जी लाइव आए और उन्होंने बेरोजगार और गरीब मजदूरों और किसानों के लिए एक राहत की खबर सुनाई है। आपको जानकर यह हैरानी होगी कि जिन जिन लोगों ने ई Sharm Card बनवाया है और साथ ही जिन जिन लोगों की बेटियां सरकारी स्कूल में पढ़ती हैं, उन्हें सभी के खाते में छः हज़ार रुपये पंद्रह दिसंबर को डलवा दिए जाएंगे और साथ ही ई Sharm Card वालों को हर महीने ग्यारह हजार रुपए तक का लाभ मिल सकता है। दोस्तों, कहा जा रहा है कि ई Sharm Card वालों की मंथली इनकम को बढ़ाकर तीस से पच्चीस हजार रुपए भी कराया जाएगा। दोस्तों, अभी तक अगर आपने E Sharm Card नहीं बनवाया है तो तुरंत ही बनवा लीजिए। नए साल की शुरुआत में आपको पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी के साथ साथ घरेलू गैस सिलेंडर के दामों में भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो वहीं दूसरी तरफ E Sharm Card और साथ ही मजदूरी कार्ड वालों को एक राहत की खबर भी मिलेगी। दोस्तों, इसी के साथ साथ हमारे पूरे देश में एक बार फिर से कोरोना का प्रकोप बढ़ रहा है। कहा जा रहा है कि कहा जा रहा है कि आने वाले वक्त में कोरोना काल की वजह से लॉकडाउन एक बार फिर से लगाया जा सकता है। दोस्तों, घर से बिना काम के बाहर ना निकले, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत हो तो मास्क के साथ घर से बाहर निकले। डेली news अपडेट्स के लिए Mashalanews चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.